नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको लोकल मोबाइल Engineer पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप देखने जा रहे हो एम टी के सी पी यू के वोल्टेज Requirements। अगर सी पी यू की वोल्टेज कंप्लीट नहीं मिलेगा तो मोबाइल डेड रिकवर कभी भी नहीं हो पाएगा। तो आपको समझना और जानना चाहिए कि एक एम टी के सी पी यू मतलब एक सी पी यू में कितना वोल्टेज की लाइनें इनपुट होता है, कब होता है और सी पी यू के अंदर कितने Section होती है, हर एक Section का काम क्या होता है। तो दोस्तों आपको सी पी यू के बारे में जानना क्यों ज़रूरी है? देखिए, अगर आप अच्छे लेवल का काम करना और सीखना चाहते हो तो आपको एक ब्रेन मीन्स सी पी यू को समझना और जानना होगा, क्योंकि सी पी यू के बिना मदरबोर्ड में लगी सभी आईसी कंपोनेंट्स बेकार है, मीन्स एक स्क्रैप बोर्ड है। तो आज की वीडियो में हम थ्योरी और प्रैक्टिकली सीपीयू को समझेंगे, सीपीयू की सारी Section की जानकारी लेंगे, GPIO, power one section, power two section, peripheral section, CS section, DSI section, GPO section, EMI, DDR section, baseband section और सभी लाइन का शॉर्ट फॉर्म की फुल फॉर्म और मीनिंग जानेंगे, साथ में वोल्टेज वैल्यू और भी बहुत कुछ। दोस्तों आज की ये पार्ट हमारी 18 पावर आईसी COURSE की पार्ट 7 है, तो ध्यान से देखना, बहुत डीप नॉलेज मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग में मास्टर बनना चाहते हो तो मास्टर लेवल का COURSE मेरे पास अवेलेबल है, जिसमें आपको डीप नॉलेज के साथ कंप्लीटली सिखाऊंगा। दोस्तों 15 दिन ही हुआ 18 पावर आईसी का बूट सीक्वेंस COURSE लॉन्च होने की, जिसमें आपको वीडियो टाइप COURSE देखने को मिलेगा। Single, double, triple power IC boot sequence complete जानकारी दिया जाएगा। साथ में सीपीयू, एमएमसी, यूएफएस, रैम का पावर वोल्टेज सीक्वेंस जो कि डबल डेकर में आता है। तो दोस्तों dead mobile repairing, DC reading code, I charger code, GR value, voltage value और एक डेड मदरबोर्ड में किस रीडिंग पे आपको किस Section में काम करना है, मतलब डीसी रीडिंग का कौन सा कोड से आपको समझना है कि कौन सी Section से प्रॉब्लम है, सारा जानकारी दिया जाएगा जो आपने कभी भी कहीं भी इसी टाइप का COURSE नहीं देखा होगा। दोस्तों COURSE की कुछ थोड़ा सा डिटेल्स में बता देता हूँ। अगर आपको COURSE का पूरा डिटेल्स चाहिए तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में दो वीडियो का लिंक है, उनको देख सकते हो, उनमें COURSE की सारी जानकारी बताया गया है। 3 मंथ में 33 वीडियोस आएगा, 3 या 5 पार्ट एक्स्ट्रा हो सकता है। 3 मंथ के हर हफ्ते में 2 या 3 वीडियो पार्ट मिलेगा। अभी तक मतलब COURSE की लॉन्चिंग से आज तक 7 वीडियो पार्ट कंप्लीट हो चुका है। हर वीडियो पार्ट का ड्यूरेशन मतलब वीडियो की लंबाई 40 मिनट प्लस होगा। COURSE फी डिस्काउंट ऑफर 2490 रुपया। डिस्काउंट ऑफर 21 जनवरी तक रहेगा, उसके बाद 3000 इस COURSE का फी हो जाएगा, मतलब और 13 डे ये डिस्काउंट ऑफर रहेगा।
दोस्तों इस COURSE से पहले मैंने एक और COURSE लॉन्च किया था six DC to DC charging IC का COURSE, जिसमें एंड्रॉयड मोबाइल का चार्जिंग Section को कंप्लीट बताया गया है। मतलब हर एक आईसी का हर एक बॉल और लेग का कंप्लीट जानकारी दिया है। दोस्तों इंडिया के बाहर अदर्स कंट्री के लोगों के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि वो लोग भी इस COURSE को बाई कर सकते हैं। बस कॉल या व्हाट्सअप करो और जानो COURSE की सारी जानकारी, फिर करो बाई। तो दोस्तों आज की ये वीडियो इस COURSE का सात नंबर पार्ट है, जिससे आपको कंप्लीट पता चल जाएगा कि COURSE में आपको किस लेवल का नॉलेज मिलने वाला है। तो ये पार्ट थ्योरी है, तो प्रैक्टिकल आठ नंबर पार्ट से आना शुरू हो जाएगा। तो देखिए आज यहाँ पर हम देखने वाले हैं सीपीयू की जो रिक्वायरमेंट वोल्टेज होती है, ठीक है, ये जो हमारा एम टी के सीपीयू है जो फ़ोन में लगा हुआ रहता है, उसका जो रिक्वायरमेंट वोल्टेज होती है, जो चाहिए होता है इसको बूट होने के लिए, ठीक है, तो उसी चीज़ को आज हम देखेंगे और डिस्कस करेंगे और स्मेटिक पे ही समझेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों हम देखेंगे ड्राइंग के थ्रू कि कौन सा लाइन कहाँ से किस तरह कनेक्ट होता है और लाइन का नाम क्या होता है, वोल्टेज वैल्यू क्या होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि सीपीयू के अंदर क्या क्या Section होती है और काम क्या होता है। तो चलिए हम स्मेटिक पे चलते हैं और यहाँ पर देखिए मैं रेडमी 6 और 6A का, और यहाँ पर आप देख सकते हो रेडमी 9A का जो स्मेटिक है वो मैंने लिया है। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि स्मेटिक में उसका कोड, जिस कोड के हिसाब से हम स्मेटिक पे जो डायग्राम होती है उस पे हम देख सकते हैं उसका लोकेशन और फिर उसका डायग्राम को पढ़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि ये जो आईसी है, देखिए यहाँ पर आईसी शेप है, तो इस आईसी का शेप में हम देखेंगे तो, तो यहाँ पर देखिए ये हमारा सीपीयू है, तो यू डबल जीरो वन, तो इसको हम डबल क्लिक करके कॉपी कर लेते हैं। दोस्तों देखिए इसमें कॉपी नहीं हो रहा है, प्रॉब्लम कर रहा है, तो दोबारा देखते हैं। देखिए अभी ये कॉपी हो गया। तो चलिए इसमें हम पेस्ट करके और फिर इसको देखते हैं। देखिए ये हमारा सीपीयू आ गया, ठीक है। सीपीयू का आप मॉडल नंबर देख सकते हो M T six seven six five. तो हमें क्या देखना है, ए Section से देखना है। ए Section से जितना Section होगा वही Section हमें देखना है। तो चलिए सबसे पहले ए Section को ढूंढ लेते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर ए Section है, ठीक है। ए Section में क्या है, यहाँ पर P M U I F. P M U I F का मतलब क्या है, पावर मैनेजमेंट यूनिट इंटरफेस। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। देखिए सिस्टम रीसेट, वॉचडॉग और serial clock E N, R T C clock, और यहाँ पर आप देख सकते हो P W R A P. इसका नाम क्या होता है भाई, पूरा नाम पावर एप्लीकेशन प्रोसेसर, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ये जो प्रोटोकॉल है एस पी आई प्रोटोकॉल, ये S P I protocol C P U से पावर आईसी पे कनेक्ट होता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आप ऑड सी एल के मोसी, तो ये सारा जो यहाँ पर देख रहे हो ना आप दो चार छः आठ, तो ये सारा क्या है, ऑडियो के लिए है। कोडेक Section है, उस कोडेक Section से कम्युनिकेट करता है, उसमें जो भी डिजिटल सिग्नल आता है ऑडियो सिग्नल सीपीयू उसमें प्रोसेस करता है, ठीक है दोस्तों।
और जो भी सीपीयू में जैसे कि कोई फ़ोन आया, कोई कॉल आया, या फिर मोबाइल में कोई वीडियो देख रहे हो, कोई सॉन्ग प्ले कर रहे हो, तो उसमें जो साउंड क्रिएट होता है डिजिटल साउंड, वो इन लाइनों से होते हुए हमारे कहाँ पर जाता है, कोडेक Section में, पावर आईसी के अंदर। वही कोडेक Section प्रोसेस करके आगे आउटपुट कर देता है, जिससे अगर वो स्पीकर के लिए होगा, मतलब रिंगर के लिए होगा, तो रिंगर के लिए जो आईसी लगा हुआ रहेगा एम्पलीफाई आईसी, उसमें जाएगी लो फ्रीक्वेंसी, और वो आईसी क्या करेगा, हाई फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करके जो रिंगर है उसको दे देगा। तो कुछ इस तरह ये काम करता है। और फिर यहाँ पर देखिए टेस्ट पिन, इसके बाद यहाँ पर कुछ और Section नहीं है, देखिए यहाँ पर कोई और काम नहीं है। तो यहाँ पर हमने ए Section को देखा, अभी देखिए बी Section है। तो बी Section में देखिए सिम Section, तो यहाँ पर सिम की लाइनें होती है, जो प्रोटोकॉल लाइनें होती है, क्लॉक, रीसेट, आईओ, और फिर यहाँ पर देखिए आर एफ आई सी control, ठीक है, ये आर एफ आई सी के लिए नेटवर्क Section में, और आर एफ एम पी, तो ये नेटवर्क Section के लिए है दोस्तों। जब हम नेटवर्क Section को समझेंगे, जब हमारा ये COURSE आएगा, तो हम इनको अच्छे से समझ लेंगे। देखिए बी पी आई, ठीक है, बी पी आई ये भी हमारा नेटवर्क Section के लिए होता है, ठीक है, नेटवर्क Section में जो भी काम आती है वो इसमें होता है, ठीक है। दोस्तों बी पी आई का पूरा नाम होता है बास प्रोटोकॉल इंटरफेस, ठीक है। और यहाँ पर देखिए रेफरेंस पावर और ऑक्सीन ऑक्सिलरी इनपुट, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो ये क्या है, hardware ID, battery ID, board ID, NTC, NTC. तो दोस्तों यहाँ पर ये सेंसिंग की लाइन होती है, आप देख सकते हो एरो किस तरफ है, ये सीपीयू के अंदर जा रहा है, ठीक है। तो बैटरी आईडी, बोर्ड आईडी आपको पता है, ये सारा आईडी के लिए होती है। और फिर यहाँ पर देखिए एबीबी इंटरफेस, मतलब कि एनालॉग बेसबैंड इंटरफेस, ठीक है। तो इसमें बेसबैंड के रिलेटेड जितनी सारी लाइनें होती है आप देख सकते हो यहाँ पर I P, I N, Q P, Q N, तो ये सारा नेटवर्क Section में ये काम आती है। और यहाँ पर भी देखिए ये सारा नेटवर्क Section है दोस्तों, और इसमें एक P M I C clock B B, मतलब बी बी क्लॉक इसमें इनपुट भी हो रहा है, तो वो हम आगे समझ लेंगे इनको अच्छे से। तो अभी हमने क्या देखा बी Section को, तो बी Section के बाद सी Section आता है, तो सी Section को देख लेते हैं। नेक्स्ट करेंगे यहाँ से, और अभी देखिए यहाँ पर सी Section है। तो सी Section में क्या है भाई, C S I zero. C S I मतलब क्या है, देखिए सी एस आई का मतलब है कैमरा सीरियल इंटरफेस, ठीक है, तो ये कैमरा के लिए होता है। और यहाँ पर देखिए सी एस आई वन, तो ये कैमरा सीरियल इंटरफेस वन, एक नंबर कैमरा, दो नंबर कैमरा, ठीक है, फ्रंट बैक, और C S I C T R L जो कंट्रोल जो है दोस्तों, यहाँ पर देखिए इस Section से कैमरा को कंट्रोल किया जा रहा है, ठीक है।
तो ये कैमरा के लिए होता है, कैमरा Section है। और फिर जीपीओ Section है, देखिए जनरल पर्पस आउटपुट, तो ये जीपीओ Section है, ठीक है दोस्तों। तो पेरिफेरल ईएन, तो ईएन के लिए होता है, मतलब ये लाइन कहीं ना कहीं किसी आईसी को एनेबल कर रहा है। और अभी देखिए यहाँ पर जीपीआईओ, जीपीआईओ Section है, जनरल पर्पस इनपुट आउटपुट, यहाँ से आउटपुट भी होता है और इनपुट भी होता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर इनपुट भी होता है, आउटपुट भी, दोनों होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इनपुट आउटपुट की Section है और इसमें मोसी मीसो क्लॉक सिस्टम है, पीडब्ल्यूएम इंटरफेस है, फिर D S I zero, D S I का मतलब डिस्प्ले सीरियल इंटरफेस, ठीक है। तो इस यहाँ पर देखिए डिस्प्ले की जो डाटा लाइनें होती है, ठीक है, जो मीपी लाइन कहते हैं हम, वो डाटा लाइनें यहाँ पर देखिए आप देख सकते हो दस लाइनें होगा यहाँ पर, दो चार छः सात आठ नौ दस, यहाँ पर देखिए तीन और लाइनें जो कि डिस्प्ले के लिए ज़रूरी होती है। तो यहाँ पर हमने सी Section को समझ लिया। सी Section के बाद डी Section आता है। तो दोस्तों देखिए डी Section में यूएसबी यूनिवर्सल सीरियल बस, तो ये Section है यहाँ पर। और फिर यहाँ पर देखिए बीसी बैटरी करंट, ठीक है, यहाँ से बैटरी की करंट मतलब चार्जिंग करंट को कंट्रोल किया जाता है, जो कि डीएम और डीपी से होती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हो आप। और यहाँ पर आप देख सकते हो यूएसबी, डीपी और डीएम। यहाँ से जो हमारा यहाँ पर सीपीयू की कनेक्शन होती है, मतलब कि जो सॉफ्टवेयर फ्लैश डाटा लाइनें जो भी इनपुट आउटपुट होता है, डाटा जो होता है वो यहाँ से होती है, ठीक है दोस्तों। और फिर यहाँ पर देखिए कीपैड, ठीक है, ये कीपैड की Section है। और आप देखिए यहाँ से आई टू सी, जो आई टू सी जो प्रोटोकॉल है यहाँ से आउटपुट हो रहा है, सीरियल क्लॉक और डाटा। ये टच के लिए है और सेंसर हब के लिए, रियर कैमरा के लिए, N F C, N C है, फ्रंट कैमरा, सब पी एम आई सी और यू ए आर टी, ठीक है, एस डी कार्ड। तो देखिए अभी देखिए यहाँ पर एस डी कार्ड के Section है और एस डी कार्ड में मतलब कि जो हमारे मेमोरी कार्ड अलग से एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाते हैं ना, वही चीज़ यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ से डिटेक्ट होता है, यहाँ से डाटा कनेक्शन होता है, जो भी लेना देना होता है सब यहाँ से होता है। तो ये लाइनें आप ध्यान रखना, मैं आगे बताऊंगा इसमें क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए M S D C one, ठीक है दोस्तों, इस चीज़ को याद रखना, M S D C one आगे काम आएगा बहुत। दोस्तों एम एस डी सी का पूरा नाम होता है मास स्टोरेज डिवाइस क्लास, ठीक है, लिख के रख लेना आप, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आगे हम देखते हैं जो कि देखिए G P I O section यहाँ पर भी कुछ है, देखिए यहाँ पर G P I O section है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये आई एन टी जो इंटरप्ट होता है, मतलब कि ये इंटरप्ट करता है यहाँ पर जो भी कुछ लगा हुआ है या फिर जो भी कनेक्शन होती है, जैसा भी होता है, एस डी कार्ड है, डिटेक्शन लाइन है, जैसा सिस्टम है, जैसा कुछ होती है जो डिटेक्शन के लिए यूज़ होती है, वो यहाँ पर आती है, मतलब यहाँ से ये कनेक्शन होता है, ठीक है दोस्तों। और अभी देखिए नेक्स्ट कनेक्टिविटी आई क्यू, ठीक है, यहाँ पर कनेक्टिव मतलब C O double N I Q, तो कनेक्टिविटी आई क्यू है। तो यहाँ से ये I Q, Q P, Q N, I P, I N, तो ये सारा network section, G P S section, WiFi, Bluetooth section में जाता है, ठीक है दोस्तों। तो फिर यहाँ पर देखिए कनेक्टिविटी डिजिटल, यहाँ से डिजिटली कनेक्टिविटी होती है, आप देख सकते हो ये डिजिटली कनेक्टिविटी Section है। तो अभी हमने डी Section को देखा, अभी देखते हैं ई Section को, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर ई Section है दोस्तों। तो ई Section में आप देख सकते हो मॉडेम वन, तो मॉडेम वन में यहाँ पर D V D D core voltage जो होती है वो यहाँ पर कनेक्ट हो रहा है इतने सारे बॉल पे। फिर यहाँ पर देखिए जीपीयू, तो दोस्तों जीपीयू में देखिए जो ग्राफिक होता है ना, ग्राफिक Section, उस ग्राफिक Section में भी यहाँ पर D V D D core voltage को दे दिया जा रहा है। दोस्तों अभी हम क्या देख रहे हैं, M T six three five seven C R V I C का जो सीक्वेंस होती है और जो सी पी यू होती है, मेमोरी होती है, रैम होती है, उसको देख रहे हैं। तो जैसे हम आगे जाएंगे धीरे धीरे एम टी के आई सी में आगे जाएंगे, लेटेस्ट में जाएंगे, तब आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर जो जी पी यू Section है सी पी यू के अंदर, उसके लिए अलग वोल्टेज बनाया गया है, ठीक है। तो वो भी हम समझेंगे उस टाइम। तो अभी यहाँ पर देखिए मॉडेम के लिए यहाँ पर वोल्टेज है जो कि D V D D modem है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे बॉल पे कनेक्टेड है, हर एक बॉल पे कनेक्टेड होना चाहिए ही चाहिए। और यहाँ पर देखिए सी पी यू Section जो कि यहाँ पर देखिए D V D D D B F S है, ठीक है, डी बी एफ एस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डी बी एफ एस ये कनेक्शन यहाँ पर हो रहा है। और अभी यहाँ पर देखिए एस रैम Section है, एस रैम Section में दो वोल्टेज इनपुट हो रहा है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए एक और वोल्टेज है, ठीक है, तीन वोल्टेज एस रैम Section में इनपुट होता है। और कोर में D V D D core, यही असली कोर वोल्टेज इस कोर Section के लिए होती है। लेकिन क्या है कि जी पी यू Section में भी दे दिया जा रहा है, मॉडेम Section भी दे दिया जा रहा है। और वी डी डी क्यू देखिए यहाँ पर जो है V D D Q section में B D RAM P M U दिया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम ये हमारा क्या हो गया, पावर Section वन है, ठीक है। हम यहाँ पर पावर Section वन मानेंगे इसको। तो नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पर ई Section है तो एफ Section देखते हैं। तो ये देखिए हमारा पावर Section टू है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर सारा का सारा ग्राउंड है, देख सकते हो आप पूरी तरह से ये ग्राउंड है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए digital voltage source to source ये होगा, और डी वी डी डी जो है digital voltage drain to drain ये होगा, ठीक है। Digital voltage source to source, digital voltage drain to drain, कुछ इस तरह नाम होगा। तो अभी यहाँ पर देखिए A V D D and M D A, ठीक है, मॉडेम Section, और यहाँ पर आपका हो गया एनालॉग Section, दोनों है, एनालॉग मॉडेम Section है और एनालॉग जो हमारा वोल्टेज की Section है, यहाँ पर आप देख सकते हो। B A twelve P M U यहाँ पर इनपुट हो रहा है। और आप देख सकते हो यहाँ पर A V D D one eight S O C जो कि B I O one point eight voltage ही होता है। तो ये देखिए तीन बार इसमें इनपुट हो रहा है, जो कि तीन बार बताया जा रहा है, ठीक है। और फिर यहाँ पर देखिए पी एल एल Section जो कि मैंने इसका नाम भी बताया है, और इसमें भी देखिए E M I V D D one, E M I V D D one voltage इसमें इनपुट होता है दोस्तों। अभी देखिए पेरिफेरल डिजिटल Section, तो इसमें भी आप देख सकते हो B I O one point eight volt जो है इसमें इनपुट हो रहा है।
दोस्तों इसमें आप देख सकते हो M S D C zero और यहाँ पर देखिए M S D C one, ये दो Section है। एक Section जो M S D C zero है दोस्तों वो हमारा D D R three RAM के लिए होता है, मतलब जिसको हम ई एम सी पी कहते हैं, ठीक है। उसके अंदर ई एम सी Section होती है और रैम Section भी होता है। तो उसमें देखिए यहाँ पर कनेक्ट हो रहा है और ये जो वोल्टेज है ये वोल्टेज इस Section में इनपुट हो रहा है डिजिटली Section में, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए M S D C one जो मेमोरी के लिए होती है, एक्स्ट्रा एस डी कार्ड, ठीक है, उसके लिए। तो अक्सर देखा जाता है कि यहाँ पर जो लाइनें होती है M S D C zero या फिर M S D C one, तो इन दोनों में से कोई ना कोई एक लाइन शॉर्ट हो जाता है, ठीक है। तो अगर शॉर्ट होगा तो क्या होगा, तो देखिए जैसे ही शॉर्ट होगा तो यहाँ पर हमारा B I O one point eight volt की लाइन जो है पूरा का पूरा शॉर्ट हो जाएगा। ये B I O one point eight volt बहुत सारे जगहों पे जाता है जो कि शॉर्ट हो जाएगा, और शॉर्ट होगा तो फ़ोन डेड कंडीशन में चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। ना तो पोर्ट बनाएगा ना ही कुछ और करेगा, फ़ोन डेड हो जाएगा कंप्लीटली। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर M S D C one जो है, M S D C one हमारे मेमोरी के लिए होता है। तो अगर हम यहाँ पर ये जो बॉल है तो इस बॉल में अगर हम मार्क्सिंग करके सी पी यू को लगा देंगे तो क्या होगा कि मेमोरी तो नहीं चलेगा, लेकिन हमारा फ़ोन कम्प्लीटली चल पाएगा, डेड कंडीशन से रिकवर हो जाएगा। तो इसको कैसे जानोगे कि वही जगह शॉर्ट है, उसी बॉल शॉर्ट है, वही Section शॉर्ट है? तो देखिए अगर यहाँ पर जो सी पी यू है लगा हुआ है तो उस टाइम चेक कर रहे हो, तो जैसे ही आप चेक करोगे तो कहीं ना कहीं B I O one point eight volt की जो कैपेसिटर लगा हुआ रहेगा किसी भी जगह पर आपको शॉर्ट देखने को मिलेगा। तो जैसे ही शॉर्ट देखने को मिलेगा वैसे ही आप यहाँ पर क्या काम करोगे, रोजिन अप्लाई करोगे और यहाँ पर वोल्टेज डाल दोगे। लेकिन ऐसा नहीं करना है दोस्तों, आपको उस टाइम, ठीक है, आपको उस टाइम ध्यान से देखना है हर एक जगह की वाटर डैमेज या फिर कुछ और प्रॉब्लम है कि नहीं। आई स्कैन सबसे पहले ज़रूरी होता है। तो जैसे ही आई स्कैन करोगे उसके बाद कोई किसी भी जगह कुछ भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रहा है तो उस समय आप कंफर्म करने के लिए हो सकता है आपके पास थर्मल कैमरा हो तो उसी थर्मल कैमरा से आप देख सकते हो कि कहाँ से हीटिंग जनरेट हो रहा है, मतलब कि एक्यूरेट शॉर्टिंग जगह कहाँ पर है। और अगर थर्मल कैमरा नहीं है तो रोजिन अप्लाई करो और इसमें 1.5 या 1.6 वोल्ट दे के देख सकते हो। अगर फिर भी हीटिंग नहीं शो कर रहा है तो 2.0 वोल्ट या 2.1 वोल्ट दे सकते हो। इससे अधिक वोल्टेज नहीं देना है क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव जगहों पे जाता है, जैसे कि सीपीयू के अंदर ये आता है। तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है और ध्यान से इस चीज़ को अप्लाई करना है। तो जैसे ही आपको पता चला कि सीपीयू हीट हो रहा है, ठीक है, अगर आप सीपीयू को उठा रहे हो और सीपीयू को जैसे ही उठाते हो वैसे ही शॉर्टिंग निकल जाता है, तो उस कंडीशन में आप क्या करोगे भाई, आप सीपीयू दोबारा लगाते हो फिर भी शॉर्टिंग जैसे निकालते हो शॉर्टिंग हट जाता है, दूसरा सीपीयू लगाते हो तो पोर्ट तो बन रहा है पोर्ट शो कर रहा है, पावर आईसी का सारे आउटपुट वोल्टेज स्टेबल हो जा रहा है, ठीक है, फ्लक्चुएट नहीं कर रहा है, लेकिन शॉर्ट भी नहीं है। तो जैसे ही आप दूसरा जो पहले सीपीयू लगा हुआ था उसको लगा रहे हो, शॉर्टिंग आ जा रहा है। तो उस कंडीशन में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि सीपीयू को उठाने के बाद यहाँ पर बॉल को काउंटिंग करना है कि बॉल का नंबर और जगह लोकेशन क्या है। उसी समय आप एक काम और कर सकते हो, सीपीयू को उल्टा करके, मतलब ये करना ही करना है, उल्टा करके सीपीयू में उस जगह की उस बॉल को देखना है और किसी भी एक ग्राउंड से मल्टीमीटर को लगा के भी मोड पे आपको चेक करना है कि जो 1.8 वोल्ट है वो 1.8 वोल्ट ये M S D C one short है, या फिर यहाँ पर आप देख सकते हो जो डी बी डी 1.8 जो सिम की, तो ये सिम की इस बॉल शॉर्ट है या फिर M S D C zero है वो शॉर्ट है। तो अगर मैं यहाँ पर एक बात कहूँगा कि सिम का जो बॉल सेक्शन है, मतलब कि जिसमें बॉल पे ये लाइन जुड़ रहा है वो शॉर्ट होता है, तो अगर उसको आप मार्क्सिंग करके फ़ोन को ऑन करोगे तो कंप्लीट ऑन हो जाएगा, लेकिन जैसे सिम डालोगे सिम नहीं चलने वाला, ना तो सिम वन चलेगा ना ही सिम टू चलेगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। और अगर यहाँ पर M S D C one short होता है, ठीक है, तो इसमें आप मार्क्सिंग करके आराम से फ़ोन को चला सकते हो, बस आपका मेमोरी कार्ड डिटेक्ट नहीं होगा, मतलब नहीं चलेगा। तो अगर यहाँ पर देखिए M S D C zero short होता है तो आपको सी पी यू ही चेंज करना होगा, इसका कोई और रास्ता नहीं है, क्योंकि ये लाइन कहाँ पर है भाई, ये लाइन हमारी जो रैम होती है, मतलब ई एम सी पी के अंदर जो रैम होती है L P D D R three, उसी के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पेरिफेरल डी सेक्शन, यहाँ पर हमने इसको देख लिया है ना, तो peripheral A section, analogue section, तो इसमें D V D core voltage भी इनपुट हो रहा है, बी ए ट्वेल्व भी इनपुट हो रहा है, आप देख सकते हो। और देखिए U S B, U S B की जो हमारी प्रोटोकॉल होती है, जो लाइनें होती है, जो हम कनेक्ट करके इसमें डाटा ट्रांसफ़र करते हैं, रिसीव करते हैं, तो उसमें देखिए वोल्टेज जा रहा है B U S B P M U three point zero volt इसमें इनपुट हो रहा है सी पी यू के सेक्शन में, ठीक है। देखिए यहाँ पर A V D D three point three, तो three point zero volt to three point three volt देखने को मिलेगा। और फिर यहाँ पर देखिए A V D D one point eight S O C voltage इसमें आ रहा है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अभी हम देखते हैं जी सेक्शन को, अब हम देखते हैं एफ सेक्शन को देख लिए। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये जी सेक्शन है दोस्तों, और जी सेक्शन में आप देख सकते हो यहाँ पर कंप्लीटली सारा का सारा बॉल क्या है, E M I D D R, ठीक है। ये डी डी आर मतलब कि रैम के लिए कंप्लीटली यहाँ पर है। और यहाँ पर आप देख सकते हो E M M C M S D C zero, ठीक है। तो M S D C zero के लिए यहाँ पर सेक्शन में ये जो एट बिट का मतलब कनेक्शन जो मैंने बताया, एट बिट कनेक्टिविटी, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो एट बिट कनेक्टिविटी किसके लिए होता है, ई एम एम सी के लिए होता है, ठीक है। ई एम एम सी सेक्शन में ये सारा कनेक्शन होती है और ये होता है प्रोटोकॉल, ठीक है दोस्तों।
तो यहाँ पर हमने जो रेडमी 6 है इसको देख लिया, जो सीपीयू होती है हमारे mediatek CPU, इसको हमने देख लिया। तो चलिए हम रेडमी 9A को थोड़ा सा देख लेते हैं। सेम टू सेम होगा, कोई डिफरेंस नहीं, कुछ भी डिफरेंस नहीं होने वाला, सेम होगा। फिर भी हम थोड़ा देख लेंगे जल्दी जल्दी। तो देखिए यहाँ पर हमारा यू नाइन जीरो वन, ठीक है, तो हम इसको सर्च कर लेते हैं यहाँ पर यू नाइन जीरो वन। देखिए ये ए Section है M T six seven six two, जो कि यहाँ पर हमने देखा M T six seven six five, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पावर मैनेजमेंट इंटरफेस जो Section है सेम है, टेस्ट पिन इसमें और कुछ कनेक्शन नहीं है। और आप यहाँ पर देख सकते हो डी Section भी, यहाँ पर U S B, B C, keypad, I two C, G P I O section और फिर digital section, U A R T, S D card, ये Section होती है। और आप यहाँ पर देख सकते हो सिम के लिए R F I C, B P I, aux, ठीक है, reference voltage, A B B interface, सारा का सारा सेम है दोस्तों। देखिए कैमरा के लिए जो होती है, ठीक है, यहाँ पर देखिए control section, G P I O section, G P O section, D S I section, जो कि डिस्प्ले की डाटा की Section होती है, सेम टू सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो चलिए अभी हम इसमें ड्राइंग करके आपको समझा देता हूँ कि सीपीयू की जो रिक्वायरमेंट वोल्टेज होती है कौन-कौन सा होती है और किसको हमें देखना है और किसका कितना वोल्टेज होती है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो हमारा क्या है एम टी के सी पी यू है, ठीक है। तो एम टी के सी पी यू में सबसे पहले वोल्टेज कौन सा आएगा, देखिए बी एस रैम अदर्स, ठीक है, B S RAM others P M U voltage आएगा। तो हम इसको ड्राइंग करते हैं, जो कि दोस्तों ये पावर आईसी की Section से आता है, ठीक है। देखिए बी एस रैम अदर्स, ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पर इनपुट होगा और इसमें देखने को मिलेगा 0.9 वोल्ट, इसमें 0.9 वोल्ट देखने को मिलता है। फिर इसके बाद इनपुट होता है बी कोर, कोयल के आउटसाइड में उसका नाम होगा डी वी डी कोर, ठीक है। तो ये लाइन भी जुड़ जाएगा, तो हम इसको भी ड्राइंग करके इसको कनेक्ट कर लेते हैं। ये कनेक्ट होता है तो डी वी डी कोर होता है, D V D D core voltage, ये कोर वोल्टेज होता है और 0.8 वोल्ट डिफॉल्ट देखने को मिलता है। इसके बाद हमारा मॉडेम जो कि D V D D modem होता है, ठीक है दोस्तों, इसको भी हम कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर। इसमें भी सेम 0.8 वोल्ट देखने को मिलता है। फिर बी ए ट्वेल्व कनेक्ट होगा। बी ए ट्वेल्व कहाँ से कनेक्ट होता है आपको पता है, एक आई सी होती है, ठीक है दोस्तों, उस एल डी ओ आई सी से बी ए ट्वेल्व कनेक्ट होता है। तो इसका नाम है बी ए ट्वेल्व। इसमें जो वोल्टेज देखने को मिलता है 1.2 वोल्ट। और फिर इसके बाद हमारा D V D D S RAM D B F S, ठीक है, इस, ये कनेक्ट होता है। ये वोल्टेज की लाइन यहाँ पर सी पी यू में आता है।
हाँ दोस्तों D V D D S RAM D F S line में वोल्टेज देखने को मिलता है 1.2 वोल्ट। फिर जाके बी प्रोक वोल्टेज बनता है जो कि सीपीयू के अंदर जाता है, मतलब B processor voltage processor input होता है। तो फिर जाके हमारा B I O one point eight volt connect होगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस वोल्टेज है, जो कि सीपीयू से लेकर बहुत सारे जगहों पे ये जाता है। दोस्तों बी आई ओ को यहाँ पर कुछ इस तरह लिखा जाता है, B I O P M U schematic में लिखा जाता है। तो इसमें जो वोल्टेज होती है 1.8 वोल्ट होती है। तो दोस्तों सेम बी आई ओ वोल्टेज यहाँ पर सेंसर पेड से होते हुए एक और लाइन जाता है। देखिए यहाँ पर सेंसर पेड होगा, ठीक है, इस तरह कुछ सेंसर एक पेड होगा, दो पेड होगा, एक होगा हमारा जो, अ, ई एम सी पी है उसके लिए होता है। तो यहाँ पर हमारा सी पी यू में एक लाइन जाएगा सेंसर पेड से। तो ये होगा हमारा A V D D one eight S O C, A V D D one eight S O C, ठीक है, इसमें 1.8 वोल्ट देखने को मिलता है। फिर जाके B D RAM P M U voltage यहाँ पर कनेक्ट होगा, बी डी रैम, ठीक है दोस्तों, बी डी रैम वोल्टेज, तो इसका नाम होगा V D RAM P M U, B D RAM P M U. और इसमें वोल्टेज देखने को मिलता है 1.46 वोल्ट, 1.46 वोल्ट देखने को मिलता है। फिर एक और वोल्टेज इनपुट होगा B U S B, B U S B, ठीक है, इसमें देखने को मिलेगा 3.3 वोल्ट, ठीक है दोस्तों। फिर जाके यहाँ पर वोल्टेज की सीक्वेंस बनने के बाद आरटीसी क्लॉक जो है, आरटीसी क्लॉक यहाँ पर इनपुट होगा। और इसके बाद हमारा जो सीपीयू है वो सीपीयू यहाँ पर पावर आईसी को एक सीरियल एनेबल देगा, मतलब सीरियल जो क्लॉक है उसको एनेबल करने के लिए एक सीरियल क्लॉक यहाँ से आउटपुट करेगा, ठीक है। फिर पावर आईसी से बेसबैंड क्लॉक यहाँ पर इनपुट होगा, तो इसका नाम होगा P M I C clock B B. तो ये बेसबैंड क्लॉक है, क्वालकॉम जो फ़ोन है उसमें इसको स्लीप क्लॉक के नाम से जाना जाता है। तो इसमें होगा 26 मेगाहर्ट्ज, ठीक है, 26 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होगा। और इसके बाद हमारा जो, अ, सीपीयू है वो सीपीयू यहाँ से चार लाइनें, आपको पता है मैंने बताया, चार लाइनें यहाँ पर प्रोटोकॉल लाइनें आउटपुट करेगा दोस्तों। यहाँ पर चार लाइनें होती है, चार लाइनें आउटपुट पावर आईसी को करेगा, ठीक है। तो इसमें जो नाम होता है, ठीक है, P W R, P W R ए पी कुछ इस तरह नाम रहता है, सी एस एन, और यहाँ पर मोसी मीसो इस तरह नाम रहता है दोस्तों। तो यहाँ पर ये चारों लाइनें पावर आईसी में कनेक्ट हो जाएगा और इसके बाद power IC system reset V voltage इसमें दे देगा। फिर यहाँ पर जो हमारा सीपीयू है वो CPU watchdog voltage power IC को दे देगा, जिसको देने के बाद ही क्या होगा कि हमारा जो पावर आईसी है जो वोल्टेज बनाता है वो सारा का सारा स्टेबल कर देगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसे ही इतना सारा रिक्वायरमेंट कंप्लीट होगा, ठीक है, और जैसे ही हमारा रैम और जो M M C, E M C P सारा कुछ कनेक्ट होगा, सारा कुछ ठीक रहेगा, वैसे ही हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगी, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको चेक करना होगा एक डेड फ़ोन में। तो कैसे चेक करोगे वो मैं नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो प्रैक्टिकल आएगी, ठीक है। नेक्स्ट से हम प्रैक्टिकल देखेंगे। तो यहाँ पर मैं साइड में आप लोगों को लिख के बता देता हूँ कि क्या क्या कौन सा क्या बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आप, नंबर वन हमारा बनेगा बी एस रैम, ठीक है, B S RAM others P M U, और इसमें जो वोल्टेज देखने को मिलता है zero point nine volt. Two number होता है हमारा D V D D core, D V core, इसमें जीरो पॉइंट एट वोल्ट होता है। नेक्स्ट हमारा बनता है modem, D V D D modem. Number होता है बी ए ट्वेल्व, इसमें वोल्टेज देखने को मिलता है वन पॉइंट टू वोल्ट। पाँच नंबर होता है D V D D S RAM D F S, D B F S, ठीक है, डी बी एफ एस, इसमें वोल्टेज वन पॉइंट टू वोल्टेज आता है। फिर छः नंबर होता है बी प्रोक, इसमें वोल्टेज जीरो पॉइंट एट वोल्ट होता है। सात नंबर हमारा B I O P M U, इसमें वन पॉइंट एट वोल्ट देखने को मिलता है। और आठ नंबर होता है A V D D one eight S O C, one point eight volt होता है। नेक्स्ट हमारा जो बनता है नौ number B D RAM P M U, one point four six voltage देखने को मिलता है। दस नंबर जो होता है B U S B, B U S B P M U, इसमें देखने को मिलता है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट। ग्यारह number R T C थर्टी टू के सी के बारह नंबर, ठीक है दोस्तों, इसमें ट्वेंटी सिक्स मेगाहर्ट्ज़ देखने को मिलता है। तो इसको पहले मतलब ये लाइन आने से पहले सीपीयू एक सीरियल क्लॉक एनेबल देता है पावर आईसी को, ठीक है। तो फिर जाके हमारा जो सिस्टम रीसेट भी वोल्टेज आता है, ठीक है। थर्टीन नंबर पे S Y Y S R S T B, यह कहाँ से आता है? पावर आईसी आता है, पावर आईसी से आता है वन पॉइंट एट वोल्ट, ठीक है। और फोर्टीन नंबर पे वॉचडॉग वोल्टेज सीपीयू देता है। फिर जाके पावर आईसी बाग वोल्टेज और एलडीओ वोल्टेज स्टेबल कर देता है, ठीक है दोस्तों। तो आप ध्यान से एक बार देख लो यहाँ पर, आप ध्यान से यहाँ पर देख लो और सेम टू सेम नोट्स करके अपने पास रख लो, कभी बहुत काम आएगा इसका, ठीक है। आप देख सकते हो इसमें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा practical, GR value, voltage value, experiment, DC reading, DC coding और फिर हमारा आई चार्जर। नेक्स्ट से जो वीडियो आएगा, एक दो हो सकता है उसमें थ्योरी होगी और बाकी सारा प्रैक्टिकल देखने को मिलेगा। फिर हम नेक्स्ट जो आईसी होगी उस आईसी को थ्योरी समझ के फिर से हम प्रैक्टिकल में जाएंगे। तो कुछ इस तरह ये COURSE की सिस्टम रहेगी, ठीक है। तो आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।